हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आज हम आप सबके लिए एक नया टॉपिक लेके आए हैं जिसका नाम है brick bat कोबा। दोस्तों, आज हम brick bat कोबा के बारे में अच्छे से पूरी जानकारी लेंगे, ये क्या होता है, कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसकी कॉस्ट क्या आती है, एवरीथिंग। दोस्तों, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं brick bat कोबा कैसे किया जाता है। दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जैसे कि आप देख रहे हो ये brick bat कोबा हो रहा है, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। हम सबसे पहले दोस्तों क्या करेंगे, स्लैब को सफाई करेंगे अच्छे से। दोस्तों, हम स्लैब की सफाई करके उसको क्लीन करके उसकी कोटिंग करते हैं। वो कोटिंग होती है दोस्तों यूआरपी केमिकल से होती है। उसका एक रेशियो होता है एक डेढ़ का, जिससे हम कोटिंग करते हैं। कोटिंग करने के बाद में हम उस स्लैब को अच्छे से साफ़ करके हमारी जो कोर सैंड होती है दोस्तों, हम कोर सैंड की एक लेयर बिछाते हैं, एक चार या एक तीन, जैसे भी आपकी मेथडोलॉजी होती है उस रेशियो के हिसाब से हम पहले सैंड की एक लेयर डाल देते हैं। दोस्तों, सैंड की लेयर डालने से पहले हमें ये देखना होता है कि हमारा पानी का स्लोप किस तरफ है, और जहाँ से दोस्तों हम पानी का स्लोप निकालते हैं उसे खुर्रा बोलते हैं। सपोज़ that मैं आपको खुर्रा दिखाता हूँ। हमारा एक खुर्रा यहाँ पे है दोस्तों, ये देखिए आप, यहाँ से पानी निकलना है, यहाँ से हमारा बीच से यहाँ से रिज टूटा है, ये रिज यहाँ से तोड़ा गया है और यहाँ से इसका पानी इधर जाएगा। और दोस्तों ये देखिए, इसकी जो ढाल दिख रही है, इसका पानी इधर से निकलेगा। अब दोस्तों हम क्या करते हैं, इसको स्लोप देते हैं इसमें। दोस्तों स्लोप कैसे देंगे, हमारा ये जो पार्ट है जहाँ से पानी निकालना है ये सबसे डाउन होता है। हमने इसमें 60 एम एम का स्लोप दे रखा है यहाँ से वहाँ के बीच में। दोस्तों हम यहाँ से डाउन करेंगे, वहाँ अप करेंगे। अब दोस्तों हम जानते हैं इसका प्रोसेस कि कैसे अप और कैसे डाउन किया जाता है। सबसे पहले दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले जो हमारी सैंड की लेयर होती है वो हम डालते हैं। आपको मैं दिखाता हूँ हमारी सैंड की लेयर कैसे डली हुई है। दोस्तों ये देखिए, ये एक सैंड की लेयर है जिसको डाला गया है। इसके बाद ये टुकड़े बिछाए गए हैं। इसके बाद इसके अंदर इसके जो ग्रुप हैं इसको भरा गया है कोर सैंड से। दोस्तों ये प्रोसेस में क्या होता है, हमें केमिकल का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना पड़ता है। एक बोरी केमिकल, एक बोरी सीमेंट में 200 सौ एम एल केमिकल मिनिमम होने चाहिए। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, हम सैंड को डाल के उसमें यूआरपी केमिकल मिला के, सैंड और सीमेंट मिला के उसको हम डाल देते हैं, एक मोटार का बिछा डाल देते हैं इसके स्लैब पे। उसके बाद हम brick bat को डालते हैं छत के ऊपर। उसके बाद दोस्तों हम एक फाइबर क्लॉथ आता है, फाइबर क्लॉथ को हम इसके ऊपर डालेंगे। जैसे कि जो सरफेस आप देख रहे हो इसके ऊपर एक फाइबर क्लॉथ रहेगा जो इसके ऊपर पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों हम कोर से फाइन सैंड जो होती है, पतली वाली सैंड, उससे इसका प्लास्टर करते हैं।
प्लास्टर के बाद दोस्तों हम इसके ऊपर सीमेंट की सैलरी डाल के इस पर इसका ग्रुप काटते हैं अच्छे से। दोस्तों, उसके बाद हम क्या करते हैं, ग्रुप काटने के बाद में इस खुर्रे को हम क्लोज़ कर देते हैं, किसी चीज़ से बंद कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम इसमें पानी डालते हैं और इसको भर देते हैं पूरा। पूरी छत भरी हुई होती है। पानी डालने के बाद में ये सात दिन तक ऐसे ही बंद रहती है। अगर तो सात दिन के अंदर आपकी slab में कहीं लीकेज नहीं आया हुआ है, कहीं पानी लीक नहीं कर रहा है तो दोस्तों आपका खुर्रा बिल्कुल ही सही है। आप उसे रेडी कर सकते हैं, उस खुर्रे को खोल सकते हैं। अगर आपका खुर्रा आपका slab कहीं से भी लीक कर जा रहा है तो दोस्तों समझ लीजिए कि आपका जो brick bat कोबा हुआ है वो फेल हो गया है। दोस्तों इसका करने का रीज़न ये होता है, हम क्यों करते हैं, ताकि हम जो slab छत के ऊपर बरसने बारिश वाली पानी होती है, उसको हम कहीं पे एक जगह निकाल के आर एस डब्ल्यू में रेन वाटर हार्वेस्टिंग में भेज सकें। दोस्तों ये सारा पानी यहाँ से इस पाइप के थ्रू कहीं चला जाएगा जहाँ रेन वाटर हार्वेस्टिंग होगी। दोस्तों ये इसका मेनली रीज़न होता है जैसे हम brick bat कोबा जिसलिए करते हैं। दोस्तों इसकी कॉस्ट ये आती है कम से कम आप एक मीटर स्क्वायर में ये सात से आठ सौ रुपये मीटर स्क्वायर आपकी कॉस्ट लग जाएगी अगर इसे आप खुद करते हैं। दोस्तों ये एक slab के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है जो जनरली हर कंस्ट्रक्शन में होता है। अगर आप लोग भी अपने घर में करवाना चाहें तो बेशक करवा सकते हैं, नो प्रॉब्लम्स। एंड दोस्तों आप लोग मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस वीडियो में अगर आपको कुछ और भी पूछना है, कुछ और जानकारी लेनी है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। Thank you.